हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे स्टडी चैनल के अंदर। होप आप सब लोग घर पे सेफ होंगे और सही होंगे। हाँ तो फ्रेंड्स, हमने अपने जो स्कूल मैनेजमेंट के वीडियो स्टार्ट किए थे, कल हमने उसमें ज्ञान दर्शन और ज्ञानवाणी पढ़ा था। स्टूडेंट, इसी वीडियो में आज हम EDUSAT जो कल हमने छोड़ दिया था उसको पढ़ेंगे। देखिए, पहले इस क्रम में हम परिचय देखेंगे जैसा कि कल हमने देखा था, फिर हम स्थापना देखेंगे और फिर हम उसके उद्देश्य की बात करेंगे स्टूडेंट, ठीक है। और आज के इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। यहाँ लास्ट में मैंने इस टॉपिक से रिलेटेड पाँच क्वेश्चंस डाले हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, हम इनको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। परिचय, यह एक शैक्षणिक कृत्रिम उपग्रह है तथा शिक्षा के क्षेत्र में भारत का पहला कृत्रिम उपग्रह है। यह देश भर में शैक्षणिक सामग्री वितरण करने के लिए कक्षाओं में उपग्रह आधारित एक तरफा संचार उपलब्ध करवाता है। अच्छा, ये आपको दिख भी रहा होगा स्क्रीन पर। तो स्टूडेंट, ऐसा है कि जैसे कि मैंने आपको कल इंट्रोडक्शन में ही पहले बता दिया था, यह एक शैक्षणिक उपग्रह है स्टूडेंट, एक कृत्रिम उपग्रह है जो कि क्या करता है, कक्षाओं में उपग्रह आधारित एक तरफा संचार उपलब्ध कराता है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं स्थापना। इसकी स्थापना जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन में, 20 सितंबर 2004 को आंध्र प्रदेश से की गई, ठीक है। और इस उपग्रह का निर्माण इसरो के द्वारा किया गया, ठीक है। अब प्रारंभ में इस उपग्रह की अवधि सात वर्ष निर्धारित की गई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ देखिएगा जी सैट थ्री के नाम से जाना जाता है, ठीक है, जिसे किसके नाम से जाना गया, जी सैट थ्री के नाम से। लेकिन स्टूडेंट आप देखेंगे मित्रों, पाँच जनवरी 2014 को जी सैट थ्री के स्थान पर जी सैट फोर्टीन बारह वर्षों के लिए स्थापित किया गया, ठीक है। अब इसमें एक नोट है जो कि आपको ध्यान रखना है। देखिए, यहाँ आपको नोट दिखाई दे रहा होगा, राजस्थान में EDUSAT योजना का प्रारंभ, शुभारंभ कब किया गया, तो ये भी आप ध्यान रखें क्योंकि ये राजस्थान की बात आ गई है। राजस्थान में इसका शुभारंभ 22 अप्रैल 2006 को शिक्षा संकुल जयपुर से किया गया था। तो दोनों डेट ध्यान रखें, डेट भी और कहाँ से किया गया था ये भी। तो कहाँ से किया गया था, जयपुर संकुल से किया गया था। किस डेट को किया गया था, 22 अप्रैल को किया गया था। नोडल एजेंसी क्या है, तो इसकी नोडल एजेंसी है मित्रों आई सी I S R O द्वारा किया गया था, ठीक है, इसरो के द्वारा, ठीक है। तो जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, अब हम उद्देश्य की बात करेंगे। तो पहला उद्देश्य आपको दिखाई दे रहा होगा, भारतीय शिक्षा प्रणाली को आधुनिक बनाना, यानी कि उसमें नई चीज़ों को निर्माण करना, दूरस्थ बैठे हुए उपग्रह की सहायता से शिक्षा पहुंचाना, है ना, शिक्षण सामग्री उपलब्ध कराना, तो ये सब चीज़ें। व्यापक स्तर पर शिक्षण का प्रशिक्षण देना, दूरस्थ शिक्षा प्रणाली को बढ़ावा देना, ठीक है। फोर्थ पॉइंट आप देखेंगे, एक समय में एक शिक्षक द्वारा किए जाने वाले कार्यों का प्रसारण अनेक स्थानों पर करते हुए बालकों का सर्वांगीण विकास करना इसका मुख्य उद्देश्य है। पांचवा पॉइंट, विशेष प्रकार की सामग्री की रिकॉर्डिंग कार्यक्रमों का पुनः प्रसारण किया जाना। इसका मतलब यह है कि एक बार हमने जब रिकॉर्ड कर लिया तो बार बार उसका प्रसारण करना और अधिक से अधिक छात्र छात्राओं तक पहुंचाना। तो आपने देखा होगा स्टूडेंट कल वाला जो छात्रों देखो कल वाला जो हमने वीडियो बनाए थे जिसमें हमने ज्ञान दर्शन ज्ञानवाणी पढ़ा था, तो मित्रों उसके अंदर और इसके अंदर तीनों में एक ही बात आ रही है, शिक्षण प्रणाली को आधुनिक बनाना, ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों का सर्वांगीण विकास करना, शिक्षा के क्षेत्र में नवाचार लाना, ठीक है। अब इसी क्रम में हम आगे देखेंगे क्विज़। आज मैंने आपके लिए क्विज़ तैयार करी है जिसमें पाँच क्वेश्चन मैंने रखे हैं, तो होप आपको दिखाई दे रही होगी। यहाँ आप ध्यान से देखिए, पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर आपकी पहला क्वेश्चन है, ज्ञानवाणी के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, तो इसमें ए ऑप्शन है ज्ञानवाणी का संबंध एफएम रेडियो से है। ऑप्शन बी, इसके कार्यक्रम अंग्रेजी हिंदी भाषा में प्रसारित किए जाते हैं। ऑप्शन सी, ज्ञानवाणी की नोडल एजेंसी एनसीईआरटी है। ऑप्शन डी, राजस्थान में इसका प्रसारण जयपुर से 105.6 में, आ, ये गांठ थोड़ा सा अलग गलत हो गया है लिखते समय, इसको मेगा हर्ट्स कर लीजिएगा, मेगा हर्ट्स से होता है, ठीक है, ये मेगा हर्ट्स कर लीजिएगा। एक मिनट रुकिए आप, मैं कर ही देती हूँ अभी। इस गांठ को हटाइएगा और इसकी जगह आप कर लीजिएगा मेगा हर्ट्स। सॉरी, ये मैंने गलत लिख दिया, आप मेगा हर्ट्स करिएगा, ठीक है, मेगा हर्ट्स। अच्छा, अब हम वापस बात कर लेते हैं अपनी। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखो स्टूडेंट, कल हमने ज्ञानवाणी के बारे में बात करी थी, हम थोड़ा सा यहाँ बता भी देती हूँ। ज्ञानवाणी एक एफएम रेडियो चैनल था, मैंने आपको बताया था, जिसकी स्थापना जो थी वो सात जुलाई 2005 को की गई थी। इसकी नोडल एजेंसी एनसीआर, इसकी नोडल एजेंसी एनसीईआरटी नहीं थी मित्रों, इसकी नोडल एजेंसी मैंने आपको क्या बताई थी, इग्नू बताई थी, ठीक है। और राजस्थान में इसका प्रसारण एक सौ पाँच पॉइंट छः मेगाहर्ट्ज़ से किया जाता है, बिल्कुल सही था। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है, क्योंकि इसने नहीं बोला है। देखो हमें ध्यान से क्वेश्चन पढ़ने होते हैं, कई बार क्या होता है एग्जाम में जल्दबाजी में हम नहीं शब्द नहीं देख पाते, तो अंडरलाइन करके पढ़िए आप, है ना, सबसे सही तरीका होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि सी क्यों नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसकी जगह क्या आएगा, इग्नू आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं EDUSAT के संबंध में कौन से कथन सही है। तो देखिए यहाँ मैंने आपको टोटल छः कथन लिखे हैं। यह एक शैक्षणिक उपग्रह है। दूसरा, इसकी स्थापना 20 सितंबर 2004 को श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से की गई। तीसरा, इसको जी सेवन थ्री, ठीक है, जी सेट सेवन थ्री कर लीजिएगा आप, क्या लिखा हुआ रहना चाहिए, जी सेट सेवन थ्री।
भी कहा जाता है। चौथा, राजस्थान इसकी शुरुआत 2004 में की गई। पांचवा है, एजुसेट का निर्माण इसरो द्वारा किया गया। और छठा लास्ट, इसे न्यूनतम पाँच वर्षों के लिए स्थापित किया गया। तो देखिए अभी अभी हमने EDUSAT के बारे में पढ़ा था और मैंने आपको बताया था कि EDUSAT की स्थापना जो थी वो जी सैट थ्री की न्यूनतम कितने वर्षों के लिए की गई थी? सात वर्षों के लिए, ठीक है, पाँच वर्षों के लिए नहीं की गई थी। और इसके उपरोक्त जो पांचों कथन है कि एक शैक्षणिक उपग्रह है, सही है, इसकी स्थापना 20 सितंबर 2004 को श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से की गई, ये भी सही है। इसरो ही श्रीहरिकोटा है, ठीक है, इसको जी सैट थ्री के नाम से जाना जाता है। राजस्थान में इसकी शुरुआत 2004 में की गई है ना। तो ये सब अभी हमने पढ़ा था मित्रों और ये बिल्कुल सही है, है ना। तो एक मिनट, राजस्थान में इसकी शुरुआत 2004 में नहीं, 2006 में की गई थी मित्रों, है ना। तो ये कथन भी गलत है, यानी इसका चौथा कथन गलत है और इसका छठा कथन गलत है। यानी सही कौन कौन से हो गए? पहला, दूसरा, तीसरा और पांचवा सही है, है ना, क्योंकि EDUSAT का निर्माण इसरो द्वारा किया गया था, ये भी सही है। तो चौथा और छठा कथन गलत है मित्रों। अब ऑप्शन देखते हैं चौथा छठा किसमें नहीं है। तो चौथा छठा हमारा बी वाले में नहीं आ रहा है मित्रों, है ना। तो बी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा क्योंकि राजस्थान में स्थापना कब की गई थी मैंने आपको अभी अभी बताया। राजस्थान में स्थापना 22 अप्रैल 2006 को की गई थी, 2004 में नहीं की गई थी, 22 अप्रैल 2006, ठीक है, याद रखिएगा। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं। ज्ञान दर्शन के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए चार ऑप्शन है आपके पास फिर से स्क्रीन पर आपके लिए। पहला है ज्ञान दर्शन सेकंड को एकलव्य चैनल भी कहा जाता है, तो बिल्कुल सही है, मैंने आपको बताया था कल ही जब अपने क्लास पढ़ी थी। अगर आपने कल वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप एक बार कल वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा, आपको ये क्वेश्चन के आंसर सही से समझ में आएंगे। अब ऑप्शन सेकंड है ज्ञान दर्शन प्रथम की स्थापना 26 जनवरी 2000 को की गई थी, बिल्कुल सही है, क्योंकि ज्ञान दर्शन प्रथम की स्थापना मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था 26 जनवरी 2000 को ही की गई थी। ज्ञान दर्शन प्रथम की नोडल एजेंसी एनसीईआरटी है, हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि ये एनसीईआरटी ही है, मैंने आपको कल बताया था मित्रों। अब है ऑप्शन डी, ज्ञान दर्शन प्रथम का उद्देश्य सामान्य शिक्षा स्कूल कॉलेज शिक्षा देना नहीं है। अब नहीं है तो ये गलत है, क्योंकि जब हमने कल इसका उद्देश्य पढ़ा था परिचय में ही बता दिया था कि इसका उद्देश्य सामान्य शिक्षा व स्कूल कॉलेज की शिक्षा देना है। तो कौन सा ऑप्शन राइट हुआ मित्रों हमारा? डी। देखिए हम सारे ऑप्शन गलत क्यों हैं ये भी देखते जा रहे हैं। देखिए किसी भी क्वेश्चन को करने का सही तरीका यही होता है कि हमें ये भी पता होना चाहिए कि जिन्हें हम गलत कर रहे हैं गलत क्यों कर रहे हैं, और जिसे हम सही कर रहे हैं तो हम सही क्यों कर रहे हैं मित्रों, ठीक है। अब इसी क्रम में हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। EDUSAT उपग्रह की जगह भारत का कौन सा उपग्रह पर स्थापित किया गया है? ठीक है, EDUSAT उपग्रह की जगह भारत का कौन सा उपग्रह स्थापित किया गया है? ठीक है, तो कौन सा किया गया है मित्रों? जी सैट फोर्टीन किया गया है, ठीक है।
अब पांचवा देखें आप, एकलव्य चैनल की नोडल एजेंसी कौन सी है? तो एकलव्य चैनल की नोडल एजेंसी कल ही मैंने आपको पढ़ाया था। एकलव्य चैनल जो है वो ज्ञान दर्शन सेकंड चैनल है और इसकी नोडल एजेंसी आईआईटी दिल्ली है। होप आप आ, आपको आज की क्विज अच्छी लगी होगी, ठीक है। नेक्स्ट जो भी मैं अपना वीडियो बनाऊंगी उसमें एक क्वेश्चन आपके लिए भी रखा करूंगी। अच्छा, आप कमेंट बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, मुझे बिल्कुल पता नहीं चल रहा है कि आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं। तो मित्रों कमेंट करना ना भूलें और लाइक शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचेंगे और सबको इसका फ़ायदा हो, ठीक है। होप आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। और भी कोई टॉपिक अगर आप चाहते हैं कि मैं उनका वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और धन्यवाद।